नवीनतम विकास में दो सप्ताह से अधिक की क्रूर घेराबंदी के बाद इजरायली सेना अंततः गाजा के अल-शिफा अस्पताल से वापस चली गई है। गाजा में स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार प्रत्यक्षदर्शियों ने कहा कि खोज प्रयास जारी रहने के कारण अस्पताल के खंडहरों से कम से कम 300 शव बरामद किए गए हैं। जटिल इमारतों को जलाने और इसे पूरी तरह से सेवा से बाहर करने के बाद इजरायली सेना अल-शिफा चिकित्सा परिसर से हट गई। यह अस्पताल गाजा में सबसे बड़ा चिकित्सा परिसर था और इसके विनाश ने स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली में एक बड़ा अंतर पैदा कर दिया है। अल-शिफा अस्पताल की घेराबंदी की अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठनों ने व्यापक रूप से निंदा की है, जिन्होंने इजराइल पर युद्ध अपराधों का आरोप लगाया है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के एक प्रवक्ता ने कहा, अल-शिफा अस्पताल पर हमला अंतर्राष्ट्रीय कानून का स्पष्ट उल्लंघन है। ये गाजा के लोगों के खिलाफ सामूहिक दंड का कार्य है और इसकी कड़ी से कड़ी निंदा की जानी चाहिए। इजरायली सरकार ने अपने कार्यों का बचाव करते हुए दावा किया है कि अस्पताल का इस्तेमाल हमास के आतंकवादियों द्वारा हथियार रखने और हमले शुरू करने के लिए किया जा रहा था। हालांकि इन दावों का अस्पताल के कर्मचारियों और अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षकों ने खंडन किया है। अल-शिफा अस्पताल से इजरायली सेना की वापसी एक स्वागत योग्य कदम है, लेकिन ये गाजा के लोगों को दी गई पीड़ा को नहीं मिटाएगा। अस्पताल अब खंडहर हो चुका है और इसके पुनर्निर्माण में कई साल लगेंगे। इस बीच गाजा के लोगों को पर्याप्त स्वास्थ्य देखभाल के बिना छोड़ दिया गया है और वे आगे भी इजरायली हमलों के डर में जी रहे हैं।